बस इसे अपने चेहरे पर लगा लो रोजाना रात को सूने से पहले और आप देखेंगे कि आपके चेहरे के दाग दब्बे खत्म होंगे और गोरापन बढ़ने लगेगा बहुत ही तेजी से नमस्कार आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस क्रीम के साथ कुछ और चीज़े मिला करके अपने चेहरे के दाग दब्बे रातो रात खत्म कर सकते हैं दोस्तों मेरे बताए आज की इस नुस्के को बस आपको रात को सोने से पहले लगाना है मतलब बस आपको इस नुस्के को बनाना है सोने से पहले अपने चेहरे पर लगाना है और सुबह तक आप देखेंगे कि आपके दाग दब्बे तेजी से कम हो रहे होंगे इस remedy को सिर्फ आप कुछ दिनों तक यूज करके देखें आप देखेंगे कि आपके जो चेहरे के दाग दब्बे हैं वो बहुत ही तेजी सा समाप्त हो जाएंगे इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है चेहरे का गुरापन और बढ़ा सकते हैं उसके लिए बस आपको मैं कुछ टिप्स दूँगा जो कि आपको फॉलो करनी होंगे और अगर आप उन टिप्स को फॉलो करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके चेहरे का गुरापन बढ़ जाएगा वीडियो को अंत तक देखते रहें वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारी शेनल भंडाल टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के भी सब्सक्राइब करें साधी साथ बेल आइकन को दबाईए जिससे आप बंडाल टीवी के इस प्रकार की नई और लेटिश वीडियो सबसे पहले देख पाएं इस रेमेडिय के सबसे जो पहले चीज रहेगी वो रहेगा चंदन का पाउडर देखिए दोस्तों चंदन का जो पाउडर होता है यह हमारी सकीन के अंदर तक जाय करके हमा रहेगी को बहुत ही ध्यान से फॉल्व करना है यह जो चंदन का पाउडर यह वैसे तो मार्केट के बहुत ही इसली मिल जाता है इसलिए आपको जो इसको यहाँ पर आपको लगबग आधा चम्मस से थोड़ी ज़्यादा मात्रा मीस प्रकासे कटूरी में डाल लेना है फिर यहाँ पर आपको जो दूसरे चीज़ प्रयोक करनी है वो भी आपको दिखा देता हूँ जो कि है ये अब आप बोल रहे होंगे ये क्या है ये है दोस्तो कपूर जो कि हैं पूजा घर में इस्तमाल करते हैं जो एक कपूर होता है ये हमारे चेहरे के दाग दब्बे हटाने के लिए बहुत जादा कारकर माना गया है मैंने आपको एक वीडियो बहुत पहले बताया था जिसमें मैंने आपको कपूर और नारियल तेल का इस्तमाल बताया था जिससे आप अपने चेहरे के दाग दबे हटा सकते हैं तो दोस्तों ये वही कपूर है उस remedy में भी मैंने जो है कपूर का ही इस्तमाल किया था तो ये जो कपूर है बहुत जादा effective है मैंने खुद इसके result देखे इसलिए मैं आपको ये remedy बताया रहा हूँ बस आपको करना क्या है कि जो क Greapur आप इसको जो है चोटा सा लेकरके इसको बहुत ही अच्छी तरीके से आपको इसमें पीस लेना है इस प्रकासे हाथों से ही आप कर लेंगे ये पूरी अच्छी तरीके से जो है पीस जाएगा कुछ बड़े गाठे बज्जा इसकी इस प्रकास है तो आप जो इससे फेक सकते हैं फिर इसके बद यहाँ पर आपको जो तीसरे चीज एड़ करने है वो भी आपको दिखा देता हूँ जो कि है विटामिन E की कैपसूल तो इस प्रकासे आप जो इसे डाल दे पूरा इसका जेल जो जो भी रहेगा पूरा आप डाल दे इस प्रकासे फिर इसका पेश्ट बनाने के लिए आपको जो है बस इस प्रकासे जो है रोज वर्टर यहाँ पर एड़ कर लेना है यह जो rose water रहेगा यह आपको इतना यूज करना है कि एक थोड़ा सा पतला पेश्ट बने क्यूंकि देखिए रात को सोने से पहले हम इसे लगा रहे हैं और पतला अगर हम इसे लगाएंगे अपने चेहरे पर तभी यह जो है अच्छी तरीके से skin के अंदर तक जा पाएगा तो इसे जो आपको थोड़ा सा पतला इसे बनाना है तो लगबख एक से डिर चमच यहाँ यह गुलाब जल एड़ कर लीजे अब बात कर लेते हैं सबसे पहले उस टिप की जिसके बारे मैंने इस वीडियो के शुरुआत में बताया था देखें अगर आप अपने चेहरे को बहुत जादा क्लीन रखना चाहते तो इसके लिए आपको चुकंदर का जूस पीना चाहिए कम से कम आपको हफ़ते में तीन बार चुकंदर का जूस पीना चाहिए और दिन में कम से कम आपको जादा से जादा मातरा में पानी पीना चाहिए ये दो काम अगर आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो चेहरा है वो गोरा होगा, साधी ता चेहरे के दाग दब्बे भी खत्म होंगे आप बात करते हैं कि इस रेमेडी को जो आपको किस प्रका से यूज़ करना है, देखेंगे पूरी तरिके से अच्छी तरिके से इसकिन के उपर लग जाएगा, देख सकते हैं यह दिखाई भी नहीं दे रहा है, बहुत ही अच्छी तरिके से इसकिन के उपर लग चुका है, और जहाँ जहाँ आपके दैग दब्बे हैं वहाँ पर आपको इसे जो थोड़ी से जादा मात्रा में प्रयोग करना है। अगर आपको आज काई वीडियो पसंद आया हूँ, हमारे चेनल भंडाल टीवी को सब्सक्राइब करें। ऐसे नए नए वीडियो पसंद आने के लिए सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को दबाईए जिससे आप भंडाल टीवी के इस प्रकार की नए वीडियो सबसे पहले दिक पाएं। धन्यवाद दोस्तों